नमस्कार दोस्तों, स्वागत है चैनल पे। देखिए दोस्तों, ये पावर का 3 पिन टॉप और सॉकेट है। इसकी कंडीशन कुछ इस तरीके से हो चुकी है कि पता ही नहीं चल रहा है कि दोनों अलग हैं या एक साथ ही हैं। जैसे ही 3 पिन टॉप को बाहर खींचा तो ये सॉकेट को साथ में लेके बाहर आ गया और अंदर की सारी तारें जल चुकी है। बहुत ज़्यादा ख़राब कंडीशन हो चुकी है इसकी। जो हमारा एसी है उसके अंदर ज़्यादातर यही प्रॉब्लम आती है कि धीरे धीरे बदबू आती है, बदबू आते आते अंदर से वायर मेल्ट होने लगती है। तो अभी मेरे पास स्विच सॉकेट नहीं है और मुझे एसी चालू करना है, तो अब मैं इसके अंदर कुछ इस तरीके से जुगाड़ करूंगा कि हमारा एसी चालू हो जाए। और स्विच सॉकेट अभी इस कंपनी के भी हमारे पास नहीं है, तो सेम कंपनी के ही इसमें लगेंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं। ये हमारा स्क्रू ड्राइवर है, इसकी सहायता से हम यहाँ पे लेफ़्ट और राइट में दो स्क्रू लगे हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। पहले हम ऊपर की जो ग्रिप, ऊपर की प्लेट थी उसको हटा लिया है। अब यहाँ पे थोड़ी परेशानी आती है क्योंकि ये जो मॉड्यूलर के स्विच सॉकेट होते हैं इनकी प्लेटें बहुत आसानी से नहीं खुलती है, क्योंकि इसके पेच होते हैं वो कई बार घिस जाते हैं या फिर स्लिप हो जाते हैं। देखिए दोस्तों, सिर्फ हमारे यहाँ पे अर्थिंग की वायर नहीं है, सिर्फ एक न्यूट्रल और फेज की वायर है। ये देखिए, ये न्यूट्रल की वायर है और दूसरी वाली फेज की वायर है। तो ये न्यूट्रल की वायर और फेज की वायर के बीच में हमारा स्विच लगा हुआ है। ये जो पुश वाला स्विच है इसको मोटर स्विच भी बोलते हैं। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ही अपने जो एसी के वायर आ रहे हैं वो स्विच के थ्रू इसमें कनेक्शन कर देंगे। आप देख लीजिए दोस्तों, जो फेज वाला वायर है वो अभी भी स्विच में लगा हुआ है और ये अच्छी तरीके से टाइट कर देंगे इसको, और साथ में जो इसका जंपर वायर है जो सॉकेट से कनेक्ट होता है उसको निकाल देंगे। अब देखिए दोस्तों, ये हमारा सॉकेट है और सॉकेट को हम इस 3 पिन टॉप से अलग कर लेंगे। काफ़ी ज़्यादा इसमें जाम हो चुका है, इस तरीके से लग रहा है कि मेल्ट होके दोनों आपस में ही घुल मिल चुके हैं, पता ही नहीं चल रहा है कि कहाँ से इसको स्क्रू खुलेगा, कैसे क्या होगा। तो ये एकदम बिखर चुका है, बिखर बिखर के ये अलग होगा टूट टूट के। अब देखिए दोस्तों, हम इसको खोल लेंगे और खोलने के बाद में इसके अंदर जो वायर है वो किस तरीके से हमारे सॉकेट, हमारे जो ये इसको सप्लाई देगी किस तरीके से। अब देखिए, हमने इसको खोल लिया है 3 पिन टॉप को। अब इसमें जितनी भी वायर है सारी अलग कर लेंगे। देखिए दोस्तों, इसको खोलने की क्या जरूरत है, इसको हम यहाँ से काट ही लेते हैं क्योंकि जो भी वायर लगी हुई है वो सारी मेल्ट होके टाइट हो चुकी है, कड़क हो चुकी है, तो वो हमें हमारे काम में भी नहीं आएगी। अब हम इस जो वायर है इसको थोड़ा सा छील लेंगे और छीलने के बाद में इसमें आपको कुछ 3 तारें दिखेगी। अब इसमें जो ये हरी वाली वायर है, एक रेड वायर है और एक काली वायर है। अब हमारे पास क्योंकि अर्थिंग नहीं है तो जो हरी वाली वायर है वो अर्थिंग की है, तो हम इस पर टेप लगा देंगे क्योंकि ये कुछ काम में नहीं आएगी, क्योंकि पहले भी ये काम में नहीं आती थी। अर्थिंग दोस्तों हमारे जो घरों के बाहर गड्ढा खोद के जो अर्थिंग की जाती है वो ही अर्थिंग कहलाती है। बाकी वायर अगर हम जोड़ देते हैं सॉकेट में तो अर्थिंग नहीं होती है, बल्कि उसमें ज़्यादा रिस्क हो जाता है।
हमारी
हमारी काली वाली वायर है वो न्यूट्रल की है और लाल वाली फेज वाली वायर है, और हमारे बोर्ड में से भी एक न्यूट्रल और एक फेज की वायर आई हुई है, तो हम इसको कनेक्ट कर देंगे। जो लाल वाली वायर है वो स्विच के थ्रू कनेक्ट होगी, क्योंकि फेज होता है वो स्विच के थ्रू ही कनेक्ट होता है। अब देखिए दोस्तों, ये सॉकेट है, इसको हम इसमें से निकाल लेंगे, क्योंकि जैसे ही हम इसको जोड़ेंगे तो हमारा जो स्पेस है, खाली स्पेस है, वो कवर कर लेगा ये। अब हम इसको एक एक करके जोड़ लेंगे। सबसे पहले हम न्यूट्रल वाली वायर जोड़ेंगे। ये हमारी सब ब्लैक वाली और नीली वाली को हम आपस में कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि ये दो वायर ही थी। अब हम इसको प्लेट में से निकाल लेंगे, क्योंकि हम जैसे ही प्लेट कसेंगे तो ये वायर फिर हमें ऊपर से कहीं से निकालनी पड़ेगी। तो ये सबसे सही तरीका है कि इसको प्लेट में से पहले ही निकाल लिया जाए। अब हम ये न्यूट्रल वाली वायर को अच्छी तरीके से कस के, यानी कि आपस में जॉइंट कर देंगे। जॉइंट करने के बाद में इसमें हम टेप लगा देंगे। अब देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमने इसको जोड़ लिया है। अब हम इसको अच्छी तरीके से घुमा के मोड़ के और इस पर जो इलेक्ट्रिक टेप होती है वो इस पर लगा देंगे। अब हमारे पास जो रेड वाली वायर बची है उसको हम जो स्विच है इसका उसके दूसरे वाले टर्मिनल पे जोड़ देंगे। एक वाले पे तो हमने फेज जो हमारी लाइन आ रही है और जो दूसरा वाला है उसको हम कनेक्ट कर देंगे। अब देखिए दोस्तों, ये आप जो भी काम करोगे वो पूरा सेफ्टी के साथ करोगे। आप पूरी अपनी जो MCB board में लाइन है उसको काट के करोगे। अगर आपको थोड़ा बहुत काम आता है तो, और बिल्कुल ही आपको काम नहीं आता है तो आप किसी इलेक्ट्रिशियन को बुला लीजिएगा। अब देखिए दोस्तों, हमने इसको इसमें फिक्स कर दिया है और ये जो वायर आ रही है अंदर की तरफ, इसको अब जो हमने सॉकेट का जो ये जो हमने ग्रिप में से वायर निकाली थी इसको हम लगा देंगे, ताकि थोड़ा सा हमारे को थोड़ा सा सुंदर दिखेगा। अब हम इसके दोनों स्क्रू कस देंगे साइड वाले। देखिए दोस्तों, इससे ये होगा कि आपके जो इमरजेंसी में है वो एसी आपका चालू हो जाएगा और बाद में जब आपको स्विच सॉकेट मिल जाए तो आपको स्विच सॉकेट इसमें वापस लगा देने हैं। और दोस्तों एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आप जो इसमें सॉकेट लगाएंगे वो 16 एम्पियर के नहीं 25 एम्पियर के लगाएंगे। 25 एम्पियर के ज़्यादा अच्छे होते हैं, वो आपके बहुत काफ़ी टाइम तक चलेंगे 25 एम्पियर के। अब देखिए दोस्तों, मैंने इसमें ग्रिप में इसको लगा दिया है और ये ग्रिप इसमें लगाने के बाद में जैसे ही मैं स्विच चालू करूँगा, हरा वाला बटन दबाऊंगा तो हमारा एसी ऑन हो जाएगा। देखिए दोस्तों, ये हमारा एसी ऑन हो चुका है और मुझे लगता है कि अभी दोबारा ख़राब होगा भी नहीं अगर मैं इसी तरीके से इसको चलाता हूँ तो। दोस्तों धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। कुछ प्रॉब्लम आए तो कमेंट्स करिएगा।